हाई ब्रिवन आज हम आप सभी लोग को बिने नाम के बारे में बताएंगे जैसे बिने नाम का मतलब रासि सुब अंक सुब रंग नच्छत आत के बारे में बताएंगे बिने नाम का अर्थ क्या है बिने नाम का अर्थ रविनमता चे संसकार सलीनत और सयम होता है एस अभी गुड आपको उसके बिवार में भी दिखने को मिलता है बिने नाम के बेक्तिका शुभाव, स्रीधा और सरल होता है तंसकार और सिष्टाचार उनमें देखते ही बनता है इमंदारी के बारे में क्या कहें ए लोग इतने इमंदार और बात के पक्के होते हैं कि हर कोई इन पर आसानी से विश्वास कर लेता है बिने नाम के लड़कों में दायर की कोई कमी नहीं होती बिने नाम के लड़कों को घूमने पिरने का बहुत सौख होता है बिने नाम का रासपल बिने नाम के लड़कों की रास बिसब और स्वामी शुक्रा होता है बिसब रास्ट के जातक होने के कारण बिनाय नाम के लड़के थोड़े गुस्से वाले होते हैं लेकिन उनका मन बिल्कुल साप होता है बिनाय नाम के लड़के दूसरों के लिए काफी विश्वासनी हो सकती है ये लड़के अपने काम से समाज में उधारता पस्तुत करते हैं जिनका अनुसरण करना लोगों को पसंद होता है बिनाय नाम के बेक्तियों का बेक्तुत काफी मदुर होता है बिनाय नाम का शुब अंक बिशब राज का ग्रास्वामी सुक्र है और शिक्स इनका शुब अंक है जिनका लखी नंबर शिक्स होता है वे काफी सुन्दर वा आकर्शक दिखते हैं बिशब नाम के लोगों को जरा भी गंदगी पसंद नहीं होती एक अलात्मक भी होते हैं लकिन अंबर शिक्स वाले लोग काफी धरवान होते हैं और उन्हे घुमने फिरने का काफी सौक होता है बिशब नाम के लोगों को माता पिता ते काफी प्यार वा ममता मिलती है बिने नाम का नचतर क्या है ऐसा माना जाता है कि जिन बच्चों के नाम बिने होते हैं उनका जन्म रोणी नचतर में होता है जिसका पती चिन एक बैल गाड़ी जिसे दो बैल खीच रहे हैं होता है रोणी नचतर से संबन्दित अच्छर इस परकार हैं ओ वा वी वू बिने नाम का शुब दिन सुक्रवार और बुद्वार होता है बिने नाम का शुब रंग नीला हरा और सफेद होता है बिने नाम के बैक्तिका बैक्तुत जिनका नाम बिने होता है उनकी रास ब्रशब होती है इस रास के लोग अपनी जाब वा अन्न कार काफी इमंदारी से करते हैं, अपने मित्रों परिजनों से सच्चे मन से जुड़े होते हैं, बिने नाम वाले लोगों को अपने जीवन में बदलाव बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, बिशबरास के लोगों को बदलाव पसंद नहीं होता, इसलिए ए लोग अक्सर हटी सुभाव के बन जाते ह मन मौजी, धायरवान और भरोशा इनके शुभाव की खास पाते हैं, बिने नाम के लोगों पर आख मून कर भरोशा किया जा सकता है